जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और अपने तैयारी में बेहतरीन तरीके से लगे होंगे। जी हाँ दोस्तों, रिसेंटली जो अभी जो है वन टू फिफ्थ का इंटरमीडिएट प्रशिक्षित सहायक आचार्य का जो परीक्षा हुआ है उसमें वायुमंडलीय संरचना से जो है क्वेश्चंस देखे गए हैं। तो आगामी एग्जाम जो आपका upcoming exam six to eight का जो होने वाला है उसमें भी इस टॉपिक से जो है क्वेश्चंस बनेंगे। और बात करें इस वायुमंडलीय संरचना की, आपका Atmospheric Structure की, तो ये टॉपिक बहुत ही one of the favourite topic है आपका जेएसएससी का। जेएसएससी हर एक एग्जाम में इस टॉपिक से जो है क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, चाहे आप झारखंड पुलिस का उठा के देख लें पेपर, या फिर आप सचिवालय का देख लें, इवन जेपीएससी की तक का भी देख लें, तो इस टॉपिक से वायुमंडलीय संरचना से हमेशा क्वेश्चन पूछा है और सहायक आचार्य में भी पूछ रहा है। तो अपकमिंग एग्जाम जिनका भी है उनके लिए वीडियो काफ़ी जो है इंपॉर्टेंट रहने वाली है, because यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे तो आप जरूर टैकल कर लीजिएगा अगर भी इस वीडियो को अंत तक अगर आप लोग आप लोग अगर वॉच करते हैं तो। तो वीडियो में अगर अंत तक बने रहते हैं तो ये टॉपिक आपका क्लियर होने वाला है और इससे बाहर आपके क्वेश्चंस नहीं देखने को मिलेंगे। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। यहाँ अगर देखेंगे तो एक डायग्राम है, डायग्राम से हम लोग समझेंगे, ओवरव्यू पता चलेगा कि एक्चुअल में जो है आपका Atmospheric Structure होता क्या है। तो ध्यान दीजिएगा, ये डायग्राम में यहाँ पे देख सकते हैं आपका ये पृथ्वी है, ये पृथ्वी है, और पृथ्वी के फर्स्ट लेयर की अगर बात करें तो आपका आता है ट्रोपोस्फेयर, जिसको हम लोग क्षोभ मंडल बोल देते हैं। फिर आपका आता है स्ट्रेटोस्फेयर, जिसको हम लोग समताप मंडल बोल देते हैं। और थर्ड आता है आपका मेजोस्फेयर, जिसको हम लोग मध्य सीमा बोल देते हैं। और ये तीनों लेयर मिल के जो है आपका बनाता है सममंडल। सममंडल पूछ लेगा कि सममंडल में कौन कौन से जो है यहाँ पे मंडल शामिल होते हैं, तो ध्यान रखिएगा आपका स्ट्रेटोस्फेयर, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर और मेजोस्फेयर मिल के जो है सममंडल बनता है। अब अगर बात करें आपका स्ट्रेटोस्फेयर की, तो स्ट्रेटोस्फेयर में जो आपका टेम्परेचर की बात करें तो माइनस फोर्टी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर माइनस एट्टी डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में जो है इसका टेम्परेचर रहता है। और ये अर्थ से जो है eight to eighteen kilometre height में रहता है। तो ये इसकी हाइट है, इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ आपका क्वेश्चन कुछ इस प्रकार पूछ लेगा कि मौसमी परिवर्तन कहाँ होता है, वर्षा कहाँ होती है, किस लेयर में होती है। तो मौसमी परिवर्तन या फिर पूछ लेगा बारिश कहाँ होती है, तो आपका आंसर होना चाहिए आपका ट्रोपोस्फेयर में। तो ध्यान दीजिएगा, हम फिगर में भी दिखाया गया है ताकि इस चीज़ को आप लोग माइंड में रख सकें। तो वायुमंडलीय जो है आपका यहाँ पे मौसमी परिवर्तन आपका होता है क्षोभ मंडल में होता है। वहीं सेकंड लेयर की अगर बात करें तो इसका जो है टेम्परेचर यहाँ पे अगर बात करें तो जीरो डिग्री हो जाता है। यानी स्ट्रेटोस्फेयर हिंदी में अगर इसकी बात करें तो नाम होता है समताप मंडल। समताप मंडल का अर्थ होता है समान ताप, यानी समान ताप यानी सेम टेम्परेचर रहने वाला है, यानी जीरो डिग्री का टेम्परेचर यहाँ रहता है। और ये अर्थ से जो है फिफ्टी डिग्री अप होता है, हाइट में होता है, ऊंचाई पर होता है। और इस समताप मंडल में जो है, जो है आपके एरोप्लेन जो होते हैं, हवाई जहाज जो है फ्लाई करते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चंस बन जाता है, ध्यान रखिएगा। तो आपका समताप मंडल में ओजोन परत भी पाया जाता है और एरोप्लेन भी फ्लाई करते हैं। ये दो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट की अगर बात करें तो आपका आता है मेजोस्फेयर। मेजोस्फेयर यानी मध्य सीमा। इसमें जो है आपका क्या होता है, तो इसमें जो है आपका निशादीप्ति मेघ, निशादीप्ति मेघ जो है इस लेयर में पाई जाती है और इसकी अगर टेम्परेचर की बात करें तो ये आपका टेम्परेचर जो है 80 डिग्री से 100 डिग्री तक जो है ये रहता है। नेक्स्ट लेयर की अगर बात करें तो आपका आता है यहाँ पे, आपका आता है, देख सकते हैं यहाँ पे आपका आता है यहाँ पे thermo and ionosphere. Thermo and ionosphere जिसमें आपका जो टेम्परेचर की बात करें तो 25 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है और ये अर्थ से जो है 500 किलोमीटर हाइट में होता है। और इस मंडल में जो है, इस स्फेयर में जो है आपका क्या पाया जाता है, तो इसमें जो है आपका रिफ्लेक्शन ऑफ वेव जो है देखी जाती है। तो रिफ्लेक्शन ऑफ वेव जो है आपका थर्मो और आइनोस्फेयर में पाई जाती है। और फिर आपका नेक्स्ट आता है लेयर की बात करें तो एक्सोस्फेयर होता है, जिसको बहिर्मंडल बोला जाता है। और इस बहिर्मंडल में जो है ionised part of the atmosphere होता है इसमें। और इसकी टेम्परेचर की अगर बात करें तो 1000 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और ये अर्थ से 2000 किलोमीटर हाइट में होता है। और आपका लास्ट वाला जो आपका लेयर हो जाता है वो आपका आता है आपका चुंबकीय मंडल। तो यहाँ पे मैग्नेटिक स्फीयर जो आपका होता है ये आपका सबसे लास्ट में होता है, अपर में होता है और ये one of the cosmetic ray जो है इसमें यानी चुंबकीय मंडल में पाए जाते हैं। और इसका टेम्परेचर जो है 1000 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और ये हाइट में अगर बात करें तो 80,000 जो है किलोमीटर हाइट में होता है अर्थ से। और ये दो आपका लेयर है, बात करें आपका आपका थर्मोस्फेयर की और यहाँ पे एक्सोस्फेयर की और जो है चुंबकीय मंडल यानी मैग्नेटिक स्फीयर की, तो ये तीनों मिलके जो है विषम मंडल बनाता है। तो ध्यान दीजिएगा। तो चलिए आप लोग जो है, अब हम लोग जो है इंपॉर्टेंट फैक्ट की ओर चलते हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है, तो देखिए अगर <clears throat> एस्फेयर की, एटमॉस्फेयर की एस्फेयर की बात करें तो यहाँ पे जो है आपका सबसे पहले आपका आ जाएगा प्रमुख मंडल। इसको जो है छः कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। क्षोभ मंडल जिसको परिवर्तन मंडल भी कहते हैं, समताप मंडल, मध्यम मंडल, ताप और आयन मंडल, फिर बहिर्मंडल, फिर आपका जो है लास्ट में आता है आपका यहाँ पे अगर देखेंगे तो चुंबकीय मंडल आपका यहाँ पे शो होगा। यानी ये सिक्स लेयर आपका जो है यहाँ पे लेयर होता है किसका, तो ये आपका मुख्यतः जो है आपका होता है प्रमुख मंडल में आता है। उसके बाद आता है गौण मंडल। गौण मंडल में तीन सीमा इंक्लूडेड है, बने रहिएगा, हम लोग इंपॉर्टेंट फैक्ट को भी देखने वाले हैं। तो गौण मंडल में तीन लेयर होता है, क्षोभ सीमा, समताप सीमा और मध्य सीमा। अब बात कर लेते हैं कि क्षोभ मंडल में क्या कुछ होता है, इसके डिटेल फैक्ट, यानी आपका ट्रोपोस्फेयर में क्या होता है। तो यह वायुमंडल का सबसे निचला परत होता है। यह धरातल से 8 से 18 किलोमीटर ऊंचाई तक में पाई जाती है। यह सूर्य के तापीय प्रभाव के कारण विषुवत रेखा पर इसकी ऊंचाई, ध्यान दीजिएगा यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है, विषुवत, विषुवत रेखा पर इसकी ऊंचाई जो होता है अधिक 18 किलोमीटर और ध्रुवों पर 8 किलोमीटर होता है। इसमें संपूर्ण वायुमंडल का 75% भार पाया जाता है। वहीं अगर बात करें सभी प्रकार की मौसमी घटनाएं जो है, ध्यान दीजिएगा, तो इस लेयर में होती है, ट्रोपोस्फेयर में जो है होती है, यानी बादल फटना, घर्षण, कोहरा, कुहासा, ये सारी जो है घटनाएँ जो है ट्रोपोस्फेयर में होती है। और क्षोभ मंडल के ऊपरी भाग में तेजी गति से चलने वाली वायु को, ध्यान दीजिएगा इस पॉइंट को, तेजी गति से जो वायु चलती है उसको जो है जेट स्ट्रीम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जेट स्ट्रीम कहा जाता है, ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट है आपका समताप मंडल यानी स्ट्रेटोस्फेयर। स्ट्रेटोस्फेयर की बात करें तो यह मंडल क्षोभ मंडल के ऊपरी भाग में पाई जाती है। इसका अधिकतम ऊपरी विस्तार धरातल से 50 किलोमीटर है तक है और इस मंडल में ओजोन गैस की उपस्थिति के कारण बढ़ते हुए ऊंचाई के साथ तापमान में बढ़ोतरी होती है। इस मंडल के ऊपरी भाग में तापमान बढ़कर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है और समताप मंडल में जो है 25 से 35 किलोमीटर के बीच जो है ओजोन गैस की एक घना परत पाई जाती है जो सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट रे यानी पराबैंगनी विकिरणों से हमें बचाती है। तो ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि आपका यहाँ पे ओजोन लेयर का सर्वप्रथम खोज पूछ लेगा, तो ये आपका जो है रामसन महोदय ने किया था, ध्यान रखिएगा। और समताप मंडल में प्राय जलवाष्प धूलकण से रहित होता है, परंतु कभी कभी इस मंडल में हल्के मेघ का निर्माण होता है, जिसे हम लोग मदर ऑफ पियर्स क्लाउड भी कहते हैं। मदर ऑफ पियर्स क्लाउड के नाम से भी इसको जाना जाता है, किसको? समताप मंडल को, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट आपका आ जाता है मध्य मंडल मेजोस्फीयर। मध्य मंडल धरातल से 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाई जाती है। इस मंडल में बढ़ते हुए ऊंचाई के साथ तापमान में कमी आती है, ध्यान दीजिएगा। साथ ही साथ मध्य मंडल के ऊपरी भाग में तापमान घटकर माइनस एट्टी डिग्री सेंटीग्रेड से वन हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाती है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ आपका इस लेयर में जो है, इस मंडल में ब्रा ब्राह्मंडलीय धूलकण के कारण नॉक्टिलिसेंट क्लाउड जो होता है का निर्माण होता है, यानी निशादीप्ति बादल का निर्माण होता है। तो क्वेश्चन पूछ लेगा, निशादीप्ति बादल का निर्माण यानी नॉक्टिल्यूसेंट क्लाउड का जो है निर्माण बनता कहाँ है, तो आपका आंसर होना चाहिए वो आपका मध्य मंडल में बनता है। फिर आपका आता है तापमंडल यानी थर्मोस्फेयर, या फिर इसको आयनोस्फीयर के नाम से भी जाना जाता है। तो ताप या आयन मंडल मध्य मंडल के ऊपरी भाग में पाई जाती है। इसकी ऊपरी सीमा धरातल से 500 किलोमीटर ऊंचाई तक जो है पाई जाती है। इस मंडल में तापमान जो है 25 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है और इसमें आयनीकृत गैस पाई जाती है, इसलिए इसे आयन मंडल भी कहते हैं। ध्यान रखिएगा, आयन आयनीकृत गैस जो है कहाँ पाई जाती है, तो आयनाइजेशन गैस जो है आपका आयन मंडल में पाई जाती है, ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपका, यहाँ पे इसमें ध्रुवीय ध्रुवीय ज्योति की घटना घटती है, जिससे उत्तरी गोलार्ध में अरोरा बोरियालासिस और दक्षिणी गोलार्ध में जो है अरोरा ऑस्ट्रियालिसिस कहते हैं। तो इस बात को भी ध्यान दीजिएगा, आपका उत्तरी गोलार्ध में जो है इसको अरोरा बोरियालिस कहा जाता है और दक्षिणी गोलार्ध में जो है अरोरा ऑस्ट्रियालिसिस कहा जाता है। फिर आपका आता है फिफ्थ में बहिर्मंडल यानी बहिर्मंडल यानी आयतन मंडल यानी एक्सोस्फीयर। धरातल में बहिर्मंडल की ऊंचाई जो है 2000 किलोमीटर तक है। इसकी ऊपरी सीमा तक तापमान बढ़कर जो है 1000 तक पहुंच जाता है और इस मंडल में गैसों का इतना आयनीकरण जो है हो जाता है कि इस गैस के अणु परमाणु के रूप में मिलते हैं। साथ ही साथ इस मंडल में गैसों के अलग अलग परत भी यानी लेयर भी गैसों के जो है पाए जाते हैं। फिर आता है चुंबकीय मंडल। चुंबकीय मंडल जो है यह वायुमंडल का सबसे ऊपरी परत है, ये लास्ट परत है, लेयर है और इसकी ऊपरी सीमा जो है 80,000 किलोमीटर तक संभावित है और इस मंडल के कुछ विद्वान वायुमंडल का हिस्सा नहीं मानते।
बहुत सारे विद्यावान जो है, साइंटिस्ट जो है, इसको वायुमंडल का हिस्सा मानते नहीं है। इस मंडल में गुरुत्वाकर्षण बल का प्रभाव नग्न होता है, ध्यान दीजिएगा तो पूछ लेगा को जो है किस लेयर में जो है गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव नग्न होता है, तो आपका आंसर हो जाना चाहिए चुंबकीय मंडल में। इस मंडल में गैस के अणु इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन में टूट जाते हैं, ध्यान रखिएगा किसमें टूट जाते हैं, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन में टूट जाते हैं। साथ ही साथ इस मंडल में विभिन्न प्रकार के कॉस्मिक किरणों का प्रभाव होता है और इस मंडल में सौर लपट का प्रभाव पड़ता है, इस बात को भी ध्यान दीजिएगा। वहीं गौण मंडल की बात करें तो आपका इसमें तीन लेयर होता है, तो इसको समझते हैं इसके फैक्ट को। तो फर्स्ट लेयर में जो आपका क्षोभ सीमा होता है, तो स्थिति और क्षोभ मंडल और समताप मंडल के बीच का संक्रमण की ये पट्टी है, यानी आपका क्षोभ मंडल और समताप मंडल के बीच की जो पट्टी होती है, लेयर होती है, वही है क्षोभ सीमा, और इसकी मोटाई जो है 1.5 किलोमीटर तक होती है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। सेम है, नेक्स्ट है आपका समताप सीमा। समताप सीमा यानी समताप मंडल और मध्य मंडल के बीच की जो पट्टी होती है, लेयर होती है, उसको समताप सीमा कहा गया है और इसकी मोटाई 5 किलोमीटर होती है। फिर आता है मध्य सीमा, तो आपका जो है मध्य सीमा फिर आ जाती है, तो मध्य सीमा में जो है आपका ये मध्य मंडल और ताप, ताप मंडल के बीच की संक्रमण पट्टी को मध्य सीमा कहा जाता है और इसकी मोटाई 10 किलोमीटर होती है। साथ ही साथ अगर बात करें कि ये तीनों पट्टियां एक संक्रमण पेटी के समान है जिसमें किसी प्रकार का कोई मौसमी घटनाएं नहीं होती है, ध्यान रखिएगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि ओजोन लेयर जो है, ओजोन, ओजोन लेयर जो है आपका, ओजोन लेयर जो है आपका कहाँ पाया जाता है, किस जो है लेयर में पाया जाता है ओजोन लेयर, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। Thanks for watching.